हेलो फ्रेंज, वेलकम टो ये 24 नॉलेज जे ओफिशल यूट्यूब चैनल, आज के इस वीड़ो में हम बात करेंगे बॉर्डर रोड्स ओर्गिनाइजेशन, सीमा सडक संगठन बियारो की न्यू रिकुर्मेंट नॉटिफिकेशन के ओफलाइन फॉर्म फिल अप प्रॉसेस जोबरासा.ड.com पर वहाँ पर अगर आप इसकी डेटेल्स को चेक कर सकते हैं, अगर आप अप अप्लिकेबल हैं, एलिजीबल हैं, तो आप इसके लिए ओफलाइन अप्लाइट कर सकते हैं, बात करेंगे इसके फॉर्म अप्लाइब प्रॉसेस के बारे में और इस वीडिय एक पर ही आपको मिल जाता है, अप्लिकेशन फॉर्म आपको कैपिटल लेटस में आपको फिल करना है, कंट्रोल नमबर को आपको ब्लैंक छोड़ना होगा और आप इसका जो प्रिंट आउट है वो एफोर साइस पेपर पर आप निकलवा सकते हैं, और उसके बार फ्रेंस आप इसे फिल करेंगे, यहाँ पर फ्रेंस आप से कहा गया है, पेस करनी है, आपको आपकी रंगीन फोटोग्राफ मिंस कलर फोटोग्राफ जो की तीन महेंस ज़्यादा परानी नहीं होनी चाहिए, साथ में जो सिगनेचर ऑफ केंड़ेट हैं वो फ्रेंस से साइन करना है तो फोटो पर आपको यहाँ पर साइन करना होगा, यहाँ पर देखिए सबसे पहले नेम आप पोस आप लिखेंगे, किस पोस के लिए अप्लाइ कर रहे हैं, SKT के लिए, MSW के लिए, तो पूरा जो पोस का नाम है, वो आपको मेंशन करना है, सीरियल नमबर जो है पोस का ए OBC, XServicemen, जो भी आपकी कैटिकरी है, वो सलेट कर सकते हैं, सीरियल नमबर आप देखना चाहें, तो नोटिफिकेशन में आप आ सकते हैं, पेज नमबर 26 पर, यहाँ पर देखिए सीरियल नमबर 1 जो है, वो है स्टोर कीपर टेकनिकल के लिए, और सीरियल नमबर 2 जो है, multi-skilled worker driver engine static के लिए, तो आप अपने according जो भी आप सीरियल नमबर सलेट करते हैं, उसकी जानकारी आपको देनी होगी, और post का नम आपको mention करना होगा, जिस भी category से आप बिलॉंग करते हैं, उसकी जानकारी आपको उस पर टिक करना है, इसके बाद है, वेंटेज परसेंटेज marks, अब यह सबसे पहले है, जो essential qualification है, essential qualification कौन सी है, जो कि आपको यहाँ दी गई है, जैसे 10 प्लस 2 है, और साथ में having storekeeper knowledge आप से यहाँ पर मांग गई है, यहाँ पर फैंस आप से मांग गया है, matriculation और साथ में आपकी पास certificate होना चाहिए, mechanic, motor या फिर vehicle या tractor का ITI certificate, तो आपक sell qualification का जो आपकी percentage है, वो आपको mention करना है, साथ में जो आपकी additional आपकी percentage है, वो आप यहाँ पर mention करेंगे, अब additional percentage कौन सी है, जो की column 15 में आपको दी गई है, तो इसके लिए फैंस, आप page number यहाँ पर 12 पर point number 3 को check कर सकते हैं, जैसे मालीज आपके पास NCC का B certificate है, तो 5% का पर मिलता है, तो आप यहाँ पर जो भी criteria चेक कर रहे हैं, उसके according आपको, अगर आपको कोई extra vintage मिलता है, तो आप उसे यहाँ पर mention करेंगे, और दोनों को plus करने के पर आप यहाँ mention कर सकते हैं, अगर कोई भी आपका यहाँ पर additional आपका claim नहीं है, percentage का तो आप इसे blank और total में आप percentage को mention कर देंगे, अगर आप minority community से belong करते हैं, तो यहाँ आप कर सकते हैं, EWS से आप belong करते हैं, तो यहाँ कर सकते हैं, और उस credit condition में आपको supporting document भी attach करने होंगे, इसके बद है आपका name, तो 10th की mark sheet के according, आपको block letters means capital letters में आपको यहाँ पर आपका जो नाम है वो mention क करना होगा, आपका जो date of birth है, date, month and year वो आपको यहाँ पर mention करना है, आपका जो permanent और आपका present postal address क्या है, वो आपको देना है with state और pin code, यह permanent है जहां कि आपके documents है, जहां कि आपका bonafide certificate है, card certificate है, वो address आप यहाँ लिखेंगे, और जिस समय आप present में जहाँ पर रहते हैं, जह आप पत्रा चार करना चाहते हैं, जहां पर आपका admit card आए, वो address आप यहाँ पर लिखेंगे, दोरों same है तो आप same entry कर सकते हैं, अलग-अलग है तो आप अलग-अलग भी यहाँ पर form को fill कर पाएंगे, इसके बाद है application fees की details, अब यहाँ पर देखेंगे, fees अगर आपकी देनी होगी, तो इसके लिए फ्रेंट से देखी, जब आप payment करते हैं, तो payment की जो process है, application fees की जो process है, वो फ्रेंट से आपको यहाँ पर दी गई है, कि जो fees है, वो non-refundable है, fees आपको 50 रुपे पे करनी है, अगर आप general EWS और OBC candidate है, अगर आप SCST candidate है, तो आपको यहाँ पर fees पे नहीं करनी, तो आप यहाँ पर इसे blank छोड़ देंगे, तो आप जंदल OBC EWS candidate है, उस condition में 50 रुपीस आपको देनी होगी, इसके जो link है, ओनलाइन SBI का वो आपको यहाँ पर mention किया गया है, तो आप इस लिंक पर किलिक करेंगे, तो आप आएंगे इस वाले पोर्टल प देखिए, आपको इसामने जो option है, वो open होगा, सबसे पहले आपको यहाँ पर नाम देना है, फादर नीम देना है, नेशनल टीम आप इंडियन फिल करेंगे, यहाँ से आप अपनी डेट अपर सलेट कर सकते हैं, 10 डिजिट का मॉबाइल नमबर, आपका address क्या है, state क्या है, पिन कोड क्या है, आपका अधार का नमबर क्या है, और एटाजमन अबर जो है, वो 0-2022 है, ट्रेड किस ट्रेड में अप अपप्लाए कर रहे हैं, मतलब किस पोस्ट के लिए अप्लाइ कर रहे हैं, अमांउंट 50 रुपे, रिमार्क में आप फीस लिख सकते हैं, रिगूर् को complete कर सकते हैं तो आपको friends मिलेगा डी यू नंबर तो वह reference नंबर जो मिलेगा वह आपको यहाँ पर mention करना होगा इसके पर आपसे पूछा गया है next option में कि आपकी जो category है पैरा 4 में अब आप यहाँ पर उपर आते हैं पैरा 4 में तो देखी category general है AWS है SC ST है पर साथ में मान लीजिए आप CPL है या फिर आर्मी वार्ड है या जी आर्मी वार्ड है या एक सर्विसमें है तो आप यहाँ पर multiple category आप चूज करने चाहते हैं तो आप यहाँ पर उसकी जानकाई दे सकते हैं कि आपने कौन सी एक सर्विसमें है तो यस कर सकते हैं नहीं तो आप नो करेंगे son of ex-servicemen है son of serving या retired GRF है यह फिर आपके ब्रोदर है serving है आप आर्मी में NCC का BSC certificate है जम्मू एन कश्मी माइग्रेंट है sports person है तो आप उसमें यस या नो कर सकते हैं और उसके according ही आपको फ्रेंस से जो एडिशनल benefit है percentage का वो मिलेगा अब यहाँ पर आपको numbers देने हैं अगर आप state level के sports person है तो एक number district level के हैं तो दो number और university level के हैं तो तीन number यह आपको mention करना होग इसके बाद friends इस से related certificate भी आपको support के लिए आपको यहाँ पर send करना होगा इसके बाद है qualification अब 10th, 12th, ITI, diploma, degree जो भी आपके पास है आप उसकी जनकारी दे सकते हैं Europe passing, board का नाम, subject के name, marks और out of marks कितने में से कितने numbers आपके आए हैं और percentage और marks क्या है यह आप जनकारी provide करेंगे इसके बाद friends इहाँ पर आपको अपनी certificates की और documents की copy भी send करनी होगी इसके बाद friends से कोई technical qualification है तो आप उसकी जनकारी यहाँ provide कर सकते हैं और उसकी copy भी आप send करेंगे इसके बाद driving license अगर आपके पास यहाँ पर है LMV, HMV तो आप उसकी जनकारी दे सकते है data of issue, issue authority और अपने experience की जनकारी और साथ में experience certificate भी आपको send करना होगा, यहाँ पर friends अगर आप BRO label है या फिर CPL का कोई experience है तो आप उसकी जनकारी दे सकते है, declaration का option है तो यहाँ पर देखिए आपको place और date लिखना है, कहां से आप form को fill करना है, किस date पर करना है, left thumb impression लगाना है, signature आपको पूरा address आपको mention करना होगा, और आपका post office, district, pin code आप यहाँ पर mention कर देंगे, और यहाँ आपका communication address होगा, communication address मतलब जहाँ पर present में आप रहते हैं, इसके बार friends यहाँ पर देखिए, at the time of submission of application form, तो यहाँ पर आपको signature और left thumb impression करकर send कर देना है, जब आप return test के लिए और यह भी आपको send करना होगा, साथ में application form के, इसके बार आपके document के सपोर्टिंग आपके documents हैं, वो कौन-कौन से किस तरह का performer रहेगा, उसकी जनकारी आपको यहाँ पर दी गई है, आप यहाँ पर उसे check कर सकते हैं, तो साथ में friends से मैंने आपको सारी जनकारी provide कर दी है, क आपके documents होंगे, वो या तो self-attested होंगे, या फिर आप gadget officer से भी उसे attested करवा सकते हैं, आपका जो OBC और EW certificate है, वो एक साल साल दार पुराना नहीं होना चाहिए, साथ में friends से यहाँ पर देखिए, जब आप इसे send करेंगे, तो जो इसका main एनलफ होगा, उसके application for the post of, और आ जनकारी friends से यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है, guideline में आपको बता दी है, क्या-क्या details आपको फिल करनी है, फिर भी कोई query, कोई समस्या है, तो friends आप video description में जा सकते है, jobrasa.com पर महापजागर आप details को verify और चेक कर सकते हैं, खुद से भी पढ़ सकते हैं, और अगर यह हमारे साथ बने रही है, और ऐसे ही देखते रही हमारे YouTube चैनल, एनलास, थैंक्स पूर वाचिंग.